Hello friends, welcome to modern classes. देखिए आज हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं क्षेत्रफल का है दूसरा वीडियो है और इस वीडियो के तहत हम लोग सीखेंगे कि त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकाला जाता है या त्रिभुज से रिलेटेड कैसे कैसे प्रश्न बनते हैं, उन सारे प्रश्नों को सोल्व करने का प्रयास करेंगे। जस्ट उसके बाद यह भी सीखेंगे कि आयत का क्षेत्रफल का बेसिक यानी कि आयत के क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं, उसका परिमाप क्या होता है, कैसे होता है। यानी कहें तो जो हमारा पहला वीडियो है उस वीडियो में हम लोग ये चीज़ सीख लिए हैं कि त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, यानी कि फार्मूला वगैरह क्या कैसे है, ये सब जान चुके हैं, उसका बेसिक समझ चुके हैं। सिर्फ इस वीडियो के तहत उसका क्वेश्चन करने वाले हैं और क्वेश्चन जो ही हम कर लेंगे तो उसके जस्ट बाद सीखेंगे कि आयत का जो हमारा बेसिक है वह क्या है। जस्ट उसके बाद हमारा नेक्स्ट वीडियो आएगा, उस वीडियो में हम लोग आयत का क्षेत्रफल से रिलेटेड बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, यदि आप चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करके लेटेस्ट नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। देखिए इसमें हमारा पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है, किसी त्रिभुज की भुजाएं पंद्रह, तेरह और चौदह सेंटीमीटर है, उसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए इसमें एक त्रिभुज बताया जा रहा है जिसका भुजा क्या है, पंद्रह सेंटीमीटर, तेरह सेंटीमीटर, चौदह सेंटीमीटर है। चलिए इस चीज़ को हम लोग थोड़ा नोट कर लेते हैं। जैसे देखिए यहाँ एक त्रिभुज है, तेरह है, पंद्रह है और चौदह है। आप इस बात पर कभी भी ध्यान मत दीजिएगा कि हम जो इसका भुजा है वह छोटा बड़ा क्यों नहीं बनाया है, ऐसा क्यों नहीं, तो इस पर ध्यान मत दीजिएगा। आपकी इच्छा है तो आप किसी भी तरह से तीन भुजाओं से घेर के आप उसका नाम दे सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। क्लियर। यहाँ देखिए जब तीन भुजा दिया है तो हम आपको बताए थे कि जब तीनों भुजाएं दी रहे हों आपको किसी भी त्रिभुज का, तो उस पीरियड में आप हीरोन का सूत्र लगाकर उसको सोल्व करने का प्रयास कीजिएगा। जैसे हम लोग यस बराबर लगाएंगे तो यस बराबर हम क्या देखे थे कि A plus B plus C होता है, और बटा में क्या होता है टू, और यस का जो वैल्यू है उसको निकालने के पीरियड में ए बी सी हमारा क्या होता है भाई, तीनों भुजा होता है। यानी इस बात को कहें कि तेरह, चौदह और पंद्रह को ऊपर में जोड़ के दो से भाग देना है हमें। तो जब जोड़ के हम भाग देंगे तो क्या हो जाएगा भाई, तो यहाँ से देखिए एक पंद्रह पंद्रह तीस तीस दस तीस दस चालीस दो बयालीस, क्या होगा बयालीस, बयालीस बटा में दो, यानी हम कुछ नहीं किए हैं, इन तीनों को जोड़ के दो से हम भाग दे रहे हैं, यहाँ से निकलेगा क्या इक्कीस, यानी यस का वैल्यू क्या हो गया इक्कीस निकल गया। बस इसी बात को ध्यान में रखकर हम हीरोन का सूत्र निकालेंगे। हीरोन का सूत्र मतलब यही होता है कि हम किसी भी त्रिभुज की जो दी गई भुजाएं हैं उनके हिसाब से उनका क्षेत्रफल निकाल दें। तो हीरोन का सूत्र क्या होता है, तो उस हिसाब से हम त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे भाई। त्रिभुज का क्षेत्रफल हमारा जो फॉर्मूला होता है क्या होता है, रूट में S into S minus A into S minus B into S minus C. ये जनरली जो पढ़ना है ये नाइन्थ क्लास में पढ़ना है, आप वहाँ पढ़े भी होंगे नहीं भी पढ़े होंगे तो हम कल वाले वीडियो में बता दिए हैं। यदि आप लोग उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आई बटन पर जाइएगा और वहाँ से उस वीडियो को कब, पहले कंप्लीट पूरा देख लीजिएगा, जस्ट उसके बाद इसको देखेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आएगा। उसमें यही बात नहीं बताया गया, उसके अलावा भी बताया गया है कि त्रिभुज कुल कितने प्रकार के होते हैं, अलग अलग प्रकार के त्रिभुज होते हैं, तो क्या क्या उसका क्षेत्रफल निकालने के लिए हम लोग अप्रोच चला सकते हैं। चलिए इसमें हम देखेंगे क्या है भाई। तो यस क्या है, यस हमारा देखिए इक्कीस है, उसके बाद एस इक्कीस माइनस ए करना है तो इक्कीस में से ए को घटाएंगे, ए यदि हम इसको मान रहे हैं तो तेरह घटाएंगे, इक्कीस माइनस बी करना है यानी कि इक्कीस बी का वैल्यू हम इसको रख लेते हैं भाई, चौदह घटाएंगे, आपको जरूरी नहीं कि इसको ए ही मानिएगा, आप किसी को ए मान लीजिए, दूसरे को बी, फिर तीसरे को सी मान लीजिएगा। यहाँ देखिए जो तीसरा है एस माइनस सी है, तो एस माइनस सी क्या है भाई, इक्कीस माइनस हमारा चौदह हो जाएगा। आप इस चीज़ को चाहें तो जल्दी जल्दी करने के पीरियड में आप डायरेक्ट इसको घटा के भी रख सकते हैं, लेकिन हमें तो समझाना है इसलिए हमें थोड़ा डिटेल्स लिखना जरूरी हो जाता है। तो क्या करेंगे भाई, इक्कीस आप गुणे करेंगे, इक्कीस में से तेरह घटाएंगे तो सात एक आठ हो जाएगा, और यहाँ से यदि हम माइनस करें तो क्या हो जाएगा, चौदह तो सात हो जाएगा यहाँ से, और उसके बाद यहाँ से इक्कीस में से चौदह घटाएँ तो क्या हो जाएगा, सॉरी माफ़ कीजिएगा यहाँ पंद्रह होना चाहिए क्योंकि तीसरी भुजा को हमें घटाना है, तो क्या हो जाएगा यहाँ से छः हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है। अब इसको सोल्व करें आगे तो क्या हो जाएगा भाई, यहाँ देखिए सात और गुणे तीन यहाँ है, चलिए इस चीज़ को हम दिखा देते हैं आपको। यह सात गुणे तीन है, यहाँ आठ है तो क्या होगा, दो दूना किया ऐसे करके लिख सकते हैं, डायरेक्ट लिखते हैं हम, चार गुणे दो लिखते हैं, और ये क्या है सात है आपका, इस छः को हम दो गुणे तीन लिख सकते हैं। यहाँ देखिएगा हम वर्गमूल जब निकालते हैं तो उसमें क्या करते हैं कि रूट के अंदर में जो भी चीज़ दो बार होता है उसको हम लोग एक बार बाहर कर देते हैं, वही उसका वर्गमूल हो जाता है। जैसे देखिए यहाँ सात सात दो बार है, इसको हम सात एक बार बाहर कर दिए, तीन और तीन दो बार है, तीन एक बार बाहर कर दिए। और ध्यान से देखिएगा ये दो और दो क्या है, दो और दो मिलकर चार बनाएगा और एक यहाँ से चार है, इसका मतलब कि दो चार का मतलब एक चार बाहर हो जाएगा। यदि हम मल्टीप्लाई करें तो क्या हो जाएगा, चार तीन बारह, बारह सात चौरासी, यानी चौरासी क्या हो जाएगा। ये सब जो भी बात दिया गया है वह सेंटीमीटर में दिया गया है, हमारे क्वेश्चन में ही स्टार्टिंग से ही बता रहा है क्या है, सेंटीमीटर में है। इसका अर्थ यह है कि यहाँ जो क्षेत्रफल होगा क्या होगा, सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। यहाँ तक क्लियर है। यह बहुत ही सिंपल है, आपका कैलकुलेशन जितना ही फास्ट होगा इस क्वेश्चन को आप उतना ही जल्दी कर सकते हैं। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा दूसरा क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। एक त्रिभुज की कोई एक भुजा बारह सेंटीमीटर है और इस भुजा से त्रिभुज की ऊंचाई जो है वह आठ सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। देखिए हम आपसे पहले भी रिक्वेस्ट किए हैं और एक बार फिर से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, यदि आप पहला वीडियो नहीं देखे हैं तो आई बटन पर जाकर जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि यदि इस सब बातों को आप डायरेक्ट सीखना चाहते हैं तो, तो आपको कंटिन्यू यहाँ बने रहिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ऐसा कैसे होता है इन सभी बातों को पूरा जानना चाहते हैं तो आपको देखना चाहिए पहला वाला वीडियो, जिसका बटन, जिसका जो लिंक है वह कहाँ मिलेगा, आई बटन पर आपको मिल जाएगा, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी आप जाकर देख सकते हैं, या playlist से भी जाकर देख सकते हैं। देखिए इसमें जो दूसरा क्वेश्चन बताया जा रहा है यह कह रहा है कि एक भुजा बारह सेंटीमीटर है। चलिए एक त्रिभुज है मान लेते हैं, देखिए हमारा एक ऐसे त्रिभुज है या क्या है, या कोई भी बनाइए ना, कोई दिक्कत नहीं है, कैसा भी त्रिभुज बना दीजिए ऐसे। और एक भुजा को बारह सेंटीमीटर कह रहा है और कह रहा है कि उस भुजा के भुजा से ऊंचाई, यानी उस त्रिभुज की जो ऊंचाई है उस भुजा से वह क्या है, यानी इसके विषय में बात कर रहे थे, ये कितना है भाई, यह कह रहा है कि आठ सेंटीमीटर है। पिछला वीडियो में हम बताए हैं कि किसी भी त्रिभुज के यदि आधार पता हो और उससे संलग्न ऊंचाई पता हो तो हम आसानी से उस क्वेश्चन का जो क्षेत्रफल होगा, यानी उस त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा हम दे सकते हैं जवाब उसका। ध्यान दीजिएगा यहाँ यह आधार के रूप में यह ऊंचाई के रूप में दिया है, तो हम बताए थे कि उसका जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है भाई, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो जो त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, एक बटा में दो गुणे आधार, आधार मतलब बी बेस, आ ए ऊंचाई यानी हाइट। हम इसको लिखें यदि तो वन बाई टू इंटू बारह और गुणे क्या हो जाएगा आठ, यानी कि छः छः आठ अड़तालीस, सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि यह सब बातें कैसे दिया है भाई, सेंटीमीटर में दिया है। चलिए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। लोग कहते हैं कि एडवांस थोड़ा कठिन होता है, लेकिन जनरली आप इस बात को समझिएगा, जो अर्थमेटिक होता है वही कठिन होता है। कठिन का मतलब है कि आप उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कैलकुलेशन करना पड़ता है, थोड़ा बहुत भी आप मिस्टेक कर देते हैं तो गलती हो जाता है। लेकिन जनरली आपको यदि एडवांस बनाने आता है, उसके कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है, तो इस चीज़ को करना बहुत ही सरल होता है और बहुत कम समय में इस चीज़ को कर सकते हैं। जैसे देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है, बारह, अठारह और छब्बीस सेंटीमीटर भुजा वाले तीनों भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाया गया गया है और इसे जो बीच में बने जो त्रिभुज है उसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। चलिए इस चीज़ को हम लोग थोड़ा देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए एक त्रिभुज ऐसे करके बनाया गया है, ऐसे, और कह रहा है कि इन तीनों त्रिभुज का जो तीनों भुजा है उस भुजा के मध्य बिंदु से मिलाकर एक त्रिभुज बनाया गया है। जैसे ये मध्य बिंदु तो नहीं लग रहा है भाई, थोड़ा इसको हमें बनाना चाहिए यहाँ, यहाँ, ठीक है। इसको मिलाकर एक त्रिभुज बीच में बनाया गया है और कह रहा है कि इस त्रिभुज का क्या कीजिए, आज क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यही कह रहा है आपसे, यानी बीच वाला जो त्रिभुज है उसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। चलिए इसको ज्ञात करने से पहले हम इसका पूरा नाम दे देते हैं भाई, क्या है, बारह अठारह छब्बीस है, यानी इसको हम बारह दे देते हैं, इसको अठारह दे देते हैं, इसको क्या देते हैं, छब्बीस दे देते हैं। अभी आपको थोड़ा सा आपको बताएंगे, एक नियम जान जाइएगा इसके तहत कि कभी भी मध्य बिंदु के बनाने से जब त्रिभुज बनता है तो इस त्रिभुज के बीच में टोटल चार त्रिभुज बन जाते हैं। देखिए एक त्रिभुज ये है, दूसरा त्रिभुज ये है, तीसरा त्रिभुज ये है और एक त्रिभुज बीच में है, यानी कि जो टोटल कितने त्रिभुज बन गए भाई, तो चार त्रिभुज बन गए। अब चार त्रिभुज जब बन गए, और एक बात ध्यान दीजिएगा, मध्य बिंदु से जब भी बन रहा है तो वह चारों त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है। तो आप ऐसा काम कीजिए, जो बाहर वाला भुजा दिया है उस भुजा के हिसाब से पहले पूरा क्षेत्रफल निकाल लीजिए। तो कौन सा तरीका लगाएंगे भाई, तो तीनों भुजा जब पता है और देख रहे हैं कि हमें आधार और ऊंचाई नहीं पता है, तो उस पीरियड में हम क्या लगाएंगे भाई, हम उस समय में लगाएंगे हीरोन का सूत्र। देखिए इसको यस बराबर फॉर्मूला से यदि हम बनाएं तो क्या होगा, यस बराबर A plus B plus C by two, यानी इन तीनों को जोड़िएगा तो बारह अठारह क्या है तीस, तीस बीस पचास छः छप्पन, यानी कि छप्पन बटा में दो। जब इसको काटिएगा तो कितना होगा भाई, तो पच्चीस दूना पचास, पच्चीस तीन अट्ठाईस हो जाएगा, यानी यस का वैल्यू क्या आ गया अट्ठाईस। अब हीरोन के सूत्र से बनाइएगा त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा भाई, रूट में S into S minus A into S minus B into S minus C होगा। सोल्व करें तो क्या होगा भाई, रूट में अट्ठाईस, फिर अट्ठाईस माइनस ए बारह घटाइएगा, अट्ठाईस माइनस बी मतलब अठारह घटाइएगा, अट्ठाईस माइनस छब्बीस कर दीजिएगा, तीसरा वाले को घटा के करें तो क्या होगा भाई, अट्ठाईस गुणे बारह जब घटाइएगा तो क्या हो जाएगा, बारह बारह चौबीस, बारह चार सोलह, सोलह हो जाएगा। यदि अट्ठाईस को घटाइएगा तो क्या होगा भाई, अट्ठाईस में से अठारह घटाइएगा तो दस बचेगा। इसको जब कीजिएगा तो क्या बचेगा, दो बचेगा केवल।
अब आप इसमें जोड़ा लगाकर बाहर कीजिए और इसका आंसर लिख दीजिए। यहाँ देखिए सात गुणे चार होगा क्या, यहाँ से डायरेक्ट पहले हम लोग लिखते हैं। यहाँ देखिए क्या है, सोलह, सोलह का वर्गमूल क्या होता है चार, यह तो क्लियर हो गया। यहाँ दस है तो दस में से दो और यहाँ से दो, एक बार दो निकलेगा बाहर। यहाँ पाँच अभी छिपा हुआ है, इस बात को ध्यान दीजिएगा। यहाँ सात गुणे चार है तो सात गुणे चार, चार का वर्गमूल दो होता है, यहाँ से सात अभी अंदर है। ध्यान दीजिए यहाँ अंदर है और यहाँ अंदर है, यानी कि कुल मिलाकर कहें तो सात और यहाँ पाँच, यानी सात गुणे पाँच हमारा अंदर रह जाएगा और इन दोनों का पेयर नहीं बन रहा है, हम लोग बाहर नहीं करेंगे। देखिए चार दूना के आठ, आठ दूना के सोलह हो जाएगा और सोलह और रूट में क्या हो जाएगा पैंतीस। यह सब बातें जो दिया गया है वो कैसे दिया गया है, यह सेंटीमीटर में दिया गया है। सब बातें कैसे दिया गया है, सेंटीमीटर में। इसका अर्थ है कि यह जो बात होगा वह क्या होगा, सेंटीमीटर स्क्वायर में होगा। अब आपको ध्यान देना है कि यह जो निकला है वह कितना निकला है भाई, यह पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल निकला है, लेकिन इसमें बनाया क्या जा रहा है, एक दो तीन चार, और चारों त्रिभुज यदि मध्य बिंदु के द्वारा बनाए जा रहे हैं, यानी कि जो मध्य बिंदु को मिलने से बनाए जा रहे हैं, तो उनका जो क्षेत्रफल होता है चारों त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है। इसका मतलब जितना ही होगा, जितना होगा उतना ही ये भी और उतना ही ये भी होगा। यहाँ तक क्लियर है। इसका मतलब कि जब चार बन गए तो इसको हम चार से डिवाइड करेंगे तो चार चौके सोलह हो जाएगा, यानी कि एक का मतलब चारों त्रिभुज का यदि हमारा टोटल सोलह रूट पैंतीस है तो इसका मतलब एक का क्या होगा, चार रूट पैंतीस सेंटीमीटर स्क्वायर। बस इसी बात को आपको ध्यान में रख के आगे बढ़ना है। देखिए अगला क्वेश्चन जो है वह बताया जा रहा है समबाहु त्रिभुज पर। किसी समबाहु त्रिभुज की जो भुजा है वह आठ सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। समबाहु त्रिभुज का जब दे दिया है तो उसके लिए तो सबसे आसान फॉर्मूला है भाई, कोई भी समबाहु त्रिभुज है तो इसका मतलब उसकी सभी भुजाएं क्या होंगी, बराबर होंगी। आठ आठ आठ, तो इसका जो क्षेत्रफल होता है क्या होता है, करणी में तीन बटा चार गुणे भुजा स्क्वायर, यानी ए स्क्वायर होता है। तो बस करणी में तीन बटा चार कर देंगे और आठ का स्क्वायर कर देंगे, यानी आठ आठ क्या हो जाएगा भाई, चौंसठ हो जाएगा, यानी root three by four into चौंसठ, और चार से करेंगे तो चार से चार के चार, चार से तो कटने वाला नहीं है, चार दूना के आठ, सोलह चौके चौंसठ हो जाएगा ऐसे, तो सोलह रूट थ्री हो जाएगा टोटल। बहुत ही सरल होता है। जब समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल आ जाता है तो इसको तो आदमी कैलकुलेशन सिर्फ दिमाग में करके उसका आंसर टिक कर देता है। और एक बात ध्यान दीजिएगा, एडवांस मैथ का जो भी ग्रुप डी में क्वेश्चन आता है वह इतना सरल होता है, इतना सरल होता है कि उसका कैलकुलेशन आप चाहें तो अपने दिमाग से डायरेक्ट कर सकते हैं। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल जो है वह पच्चीस रूट थ्री वर्ग मीटर है, तो उसका भुजा क्या होगा। चलिए यहाँ थोड़ा उल्टा दे दिया है, लेकिन क्या करेंगे, जैसे दिया वैसे हम लोग सोल्व करेंगे। यह क्या कह रहा है कि एक समबाहु त्रिभुज है, उसका जो क्षेत्रफल है, हमें क्षेत्रफल पहले दे दिया है। क्षेत्रफल क्या दिया है, five twenty five root three, यानी पच्चीस रूट तीन दे दिया है। कह रहा है कि आप भुजा बताइए। तो चलिए ना, जब ऐसा दे देता है तो बहुत आसान हो जाता है। क्या करना है आपको, यहाँ इस क्षेत्रफल के विषय में तो जानते हैं कि क्षेत्रफल जो होता है वह रूट थ्री बटा में फोर इंटू ए स्क्वायर होता है समबाहु त्रिभुज का। और समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल जो दिया है उसको बराबर में ऐसे करके लिख दीजिए।
इतना आप कर सकते हैं। रूट थ्री से रूट थ्री को काट सकते हैं, ऐसा क्यों? क्योंकि इसके मल्टीप्लाई में है। अब यदि आप ए स्क्वायर का वैल्यू निकालना चाहें तो क्या ऐसे कर सकते हैं, पच्चीस गुणे चार, इसको मल्टीप्लाई करके यानी पच्चीस चौके सौ, यानी ए बराबर क्या हो जाएगा भाई, ऐसे रूट में सौ हो जाएगा। क्योंकि हम आपको बताए हैं कि यहाँ जो स्क्वायर होता है उधर दूसरे साइड में क्या बन जाता है, रूट बन जाता है, यानी ए बराबर हम कहें तो क्या हो जाएगा, यह जो सौ है सौ का वर्गमूल दस हो जाएगा। इसका मतलब उसका भुजा क्या हो जाएगा भाई, दस सेंटीमीटर का हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए हम आप लोग से पहले से भी रिक्वेस्ट करते आ रहे हैं कि कभी भी कोई प्रॉब्लम होता है तो आप नीचे जाके कमेंट में डायरेक्ट लिखिए। उसके जस्ट बाद आपको यह भी हम सुविधा दिए हुए हैं कि कोई भी क्वेश्चन आपका प्रॉब्लम में फंस जाता है तो आप सबसे पहले हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ WhatsApp लिंक सबसे फर्स्ट या सेकेंड लाइन में ही आपको मिलेगा। सेकेंड लाइन में कि WhatsApp लिंक, आप वहाँ क्लिक कीजिए, डायरेक्ट हमारे WhatsApp पेज पे चले आइएगा। वहाँ आप किसी भी क्वेश्चन का फ़ोटो खींच कर भेज दीजिए और हम उसका सोल्यूशन देने का पूरा प्रयास करेंगे। वैसे जब ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हो जाते हैं तो कुछ समय लगता है, लेकिन उसका जवाब देने का हमारा पूरा प्रयास रहता है। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। एक समबाहु त्रिभुज छः सेंटीमीटर है, उसकी ऊंचाई ज्ञात कीजिए। जो समबाहु त्रिभुज की जो भुजा है वह छः सेंटीमीटर बता रहा है। चलिए यह बहुत ही सरल है, इस चीज़ को थोड़ा समझना आपके लिए ज़रूरी हो जाता है। देखिए यह कह रहा है कि जो समबाहु त्रिभुज की जो भुजा है वह छः सेंटीमीटर है। चलिए छः सेंटीमीटर। अच्छा एक बात आपको बता दें कि कोई भी त्रिभुज हो, हम आपको बताएं कि जैसे मान लीजिए कोई भी क्वेश्चन हो, उसको यदि बनाने के लिए हम आपको पांच मेथड बताते हैं तो क्या पांचों मेथड से उसका आंसर अलग आएगा? तो आपका जवाब होगा नहीं। मेथड कितना ही लगा लीजिए, लेकिन एक क्वेश्चन का जो आंसर होता है केवल एक ही बार, मतलब जो एक शुद्ध रूप से होता है वही आएगा हमारा। यहाँ तक तो आप समझ रहे हैं। इसका मतलब इस त्रिभुज का क्षेत्रफल हमें जब पता है कि इसका एक समबाहु त्रिभुज है तो इसका करणी में तीन बटा चार गुणे भुजा स्क्वायर करेंगे तो वही इसका क्षेत्रफल आएगा। जस्ट उसके बाद यदि हम आ, कोई और मेथड यानी कि हम हीरोन के सूत्र से भी बनाएंगे इसको तो वही मेथड वही हमारा आंसर आएगा। जस्ट इसके बाद यदि हम बताएं कि एक बटा दो आधार गुणे लंब वाला जो हम फार्मूला बताएं आधार गुणे ऊंचाई वाला, तो उस हिसाब से बनाएंगे तो इस त्रिभुज का वही क्षेत्रफल आएगा। बशर्ते है कि तीनों का जो रिक्वायरमेंट है यानी जो ज़रूरतें हैं उस ज़रूरत को हमको सवाल में दिया होना चाहिए। यह बात समझ रहे हैं। चलिए तो इस सहारे यदि हम देखें तो यहाँ से क्या हमें बताया जा रहा है कि छः सेंटीमीटर भुजा है और ऊंचाई पूछ रहा है। चलिए छः सेंटीमीटर भुजा है तो इसका हम क्षेत्रफल पहले निकालते हैं भाई। इसका क्षेत्रफल क्या होगा? तो आप लोग बोलिएगा सर कि करणी में तीन बटा चार और गुणे भुजा स्क्वायर, आप अभी बताएं इसका अर्थ है कि करणी में तीन बटा चार हो जाएगा और गुणे छः का स्क्वायर, यानी कहें तो क्या हो जाएगा भाई root three by four into छः छः के छत्तीस, यानी कि चार नौ छत्तीस, क्या हो जाएगा भाई नौ रूट तीन हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है। अब हमसे क्या पूछा जा रहा है, ऊंचाई। क्या इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए एक बटा दो आधार गुणे लंब वाला हम लगा सकते हैं फॉर्मूला क्या? तो आप बोलेगा जी सर लगा सकते हैं। तो चलिए दूसरे मेथड से हम क्षेत्रफल देख लेते हैं भाई। तो उस मेथड से यदि देखें हम तो एक बटा दो हो जाएगा और आधार यानी बी, ऊंचाई क्या हो जाएगा एच। ऐसा भले ही हमें ऊंचाई नहीं दिया है तो कोई बात नहीं, लेकिन क्षेत्रफल हम पहले के हिसाब से निकाल पाए हैं। क्या निकाल पाए हैं, नौ रूट तीन निकाल पाए हैं। इस क्षेत्रफल को इस साइड में रख के एक बटा दो रखेंगे। इस आधार की जगह पे इस छः को हम रख लेते हैं क्योंकि वह नीचे में हमारा पड़ा हुआ है भाई आधार है।
ऊंचाई को हम नहीं जानते हैं, इस ऊंचाई को हम मान लेते हैं कोई भी, तो उसको एच ही मान लेते हैं। तो इस ऊंचाई को हमें फाइंड करना है। यहाँ से करेंगे तीन बार में और तीन से काट देंगे इसको, तीन तिली के नौ, यानी एच बराबर हमारा क्या निकल के आया भाई, तीन रूट तीन। कितना सरल है। आपको लग रहा है सर इतना लंबा खींच रहे हैं, तो इसके लिए भी कोई उपाय है, ध्यान से देखिएगा इसको हम कैसे सोल्व कर सकते हैं। देखिए जैसे आप डायरेक्ट, आप तो समझ रहे हैं कि भाई दो तरह से इसका क्षेत्रफल को इक्वल करेंगे तभी इसका आंसर आ पाएगा। इसकी मेथड को समझना पड़ेगा पहले, उसके बाद ही आप शॉर्टकट को लगा सकते हैं। आप डायरेक्ट लगाइए कि हम देख रहे हैं कि करणी में तीन बटा चार गुणे ए स्क्वायर लगा दें बराबर एक बटा में दो गुणे बी गुणे एच लगा दें तो भी हमारा बात बन जाएगा। तो आप डायरेक्ट यहाँ से इसमें जो भी आपको पुट करना है, यानी सिक्स का स्क्वायर ऐसे करके पुट कीजिए, यहाँ भी पुट कीजिए, और सेकेंड टर्म में उसको काट कूट के यहाँ इतना कर दीजिएगा, वह आसान भी होगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। एक समबाहु त्रिभुज का आधार बारह सेंटीमीटर है और आधार से उसकी ऊंचाई नौ सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए जस्ट अभी जिस पे हम लोग बात किए हैं जस्ट वैसा ही बात आ गया है। जैसे एक त्रिभुज है जो इसका आधार समबाहु त्रिभुज है, सॉरी समद्विबाहु त्रिभुज है, माफ़ कीजिएगा यहाँ समद्विबाहु त्रिभुज, इसका मतलब कि ए वाली भुजा और ए वाली भुजा क्या है, बराबर है। और समद्विबाहु त्रिभुज में वो कह रहा है कि उसकी एक भुजा बारह सेंटीमीटर है और उससे जस्ट संलग्न जो ऊंचाई है वह क्या है, जो इसके साथ जो ऊंचाई बनाया जा रहा है भाई, इस ऊंचाई को बताया जा रहा है कि यह है नौ सेंटीमीटर है। आप यदि ऐसा चाह रहे हैं कि नहीं सर हम एक ऐसा त्रिभुज बनाना चाहते हैं, जैसे ऐसे देखिए एक ऐसा त्रिभुज ए वाली पार्ट और ए वाला पार्ट बराबर हो और ए वाला बराबर ना हो, जैसे मान लीजिएगा इसको ऐसे कर लीजिए, भले ही थोड़ा छोटा बनाने का प्रयास करें, इस बात को समझने का प्रयास कीजिएगा। हम मान लेते हैं कि ए वाली बात और ए वाली बात बराबर है, और इसको ही यदि हम बारह मान लेंगे तो उसके संलग्न भी ऊंचाई हमारा क्या है, नौ है, बस यही कह रहा है, इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं। मतलब इसके आधार की बात बताया जा रहा है कि नौ बारह है और ऊंचाई क्या है, नौ है। तो अब क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, एक बटा दो और आधार गुणे शीर्षलंब से निकालिएगा, यानी आधार गुणे ऊंचाई से निकालिएगा। एक बटा दो और आधार क्या है हमारा बारह है और जस्ट उसके बाद ऊंचाई क्या है हमारा नौ है, तो करें तो दो छः के बारह और छः नौ चौवन, चौवन क्या हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर हमारा इसका एरिया हो जाएगा, यानी क्षेत्रफल हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यह सब सरल सरल क्वेश्चन है, आशा करते हैं कि इस बात को आप समझ पा रहे होंगे। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। किसी समद्विबाहु समकोण त्रिभुज का जो कर्ण है वह दस रूट दो है, मतलब दस रूट दो सेंटीमीटर है। उसके बाद बताया जा रहा है कि उसका लंब और आधार ज्ञात कीजिए। चलिए लंब और आधार पूछ रहा है, लेकिन कर्ण बताया है समद्विबाहु भी है और समकोण भी है। समद्विबाहु और समकोण का मतलब क्या होता है, उसका एक भुजा जो है वह समकोण होना चाहिए और दो भुजाएं क्या हो बराबर हों, उसे हम समद्विबाहु समकोण कहेंगे। लग रहा है कि आशा करते हैं कि हम बनाए हैं भाई, लेकिन लग रहा है नहीं। एक बार फिर से कोशिश करते हैं ऐसा बनाने के लिए। ऐसा हाँ, मतलब कहने का सिर्फ मतलब यह है कि ए वाली भुजा जो है, यानी ए और बी इसको मान लेते हैं, इसको सी मान लेते हैं। ए बी और ए यानी ई वाला भुजा और ई वाला भुजा आपस में बराबर है, तो यह समद्विबाहु त्रिभुज हो गया, और बीच में एक नाइन्टी डिग्री का कोण हो गया, तो यह समकोण भी त्रिभुज हो गया। कह क्या रहा है हमारा कि जो कर्ण है वह दस रूट दो है, दस रूट दो है, और हमसे कह रहा है कि इसका बताइए कि इसका आधार क्या होगा, उसका कर्ण क्या, सॉरी लंब क्या होगा। तो आधार और लंब पूछ रहा है, तो आधार लंब तो बराबर है, किसी एक को आप निकाल दीजिएगा तो हो जाएगा। मान कर चल रहे हैं कि ए है, ए भी ए है, ऐसा हम मान सकते हैं। जब दोनों बराबर है तो दोनों को बराबर मान सकते हैं। तो क्या हम इस हिसाब से पाइथागोरस प्रमेय से हम कह सकते हैं क्या होता है भाई, कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है क्या, लंब का स्क्वायर अब प्लस आधार का स्क्वायर होता है। ये तो आप जानते ही होंगे, आधार स्क्वायर। देखिए छोटी छोटी बातों को जितना गहराई से आप समझिएगा उस चीज़ को आप आगे ही उसका लाभ ज़्यादा से ज़्यादा ले पाइएगा। जैसे यहाँ देखिए जो दिया है इस चीज़ को देखिए, ऐसा हम कर सकते हैं, बराबर लंब का स्क्वायर हमें पता नहीं, लेकिन ए इसको मान के चलें तो ए स्क्वायर तो लिखना ही पड़ेगा भाई, ऐसा कर सकते हैं। यदि हम इसका स्क्वायर करें तो क्या जाएगा, सौ, दस का स्क्वायर सौ और रूट दो का स्क्वायर क्या करेंगे, दो हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है। बराबर क्या हो जाएगा, टू ए स्क्वायर हो जाएगा। यदि हम करें टू से टू कैंसिल कर दें तो हम ए का वैल्यू क्या निकाल पाएंगे भाई, दस। कारण, कारण यह हुआ कि जो ए का वैल्यू है आ, निकालने के लिए यह जो स्क्वायर है वह इस, इस साइड में आकर रूट बन जाएगा। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं ए बराबर क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। यानी ए भी हमारा क्या है भाई, दस है, और ए भी हमारा क्या है, दस है। बहुत ही सरल क्वेश्चन था, यह तो पाइथागोरस से था, हालांकि इसमें क्षेत्रफल वगैरह कुछ बात नहीं दिया गया है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए हमारा अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार से है कि समद्विबाहु समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल है वह चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर है, उसका कर्ण ज्ञात कीजिए। देखिए इसमें कह रहा है समद्विबाहु समकोण त्रिभुज है, उसका क्षेत्रफल बताया गया है, मतलब वही जस्ट त्रिभुज है, मानकर चलिए जस्ट वैसा ही त्रिभुज है, समकोण भी है और समद्विबाहु भी है, ऐसा कह रहा है। और इसका टोटल क्षेत्रफल क्या है भाई, चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर है, टोटल चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर है। चलिए इसको हम ए मान लेते हैं और इसको भी मान लेते हैं, ऐसा हम मान सकते हैं, कारण के दोनों बराबर है भाई। और हमसे कह रहा कह रहा है कि उसका कर्ण बता दीजिए। चलिए कर्ण हमें बताना है ना, तो कर्ण कुछ भी होगा, लेकिन उससे पहले हम ये देख लेते हैं कर्ण हमें निकालना है, तो इसको निकालने से पहले हमको ये तो जानकारी होना चाहिए, तभी तो कर्ण निकाल पाएंगे। तो कैसे करेंगे भाई, यह समकोण त्रिभुज है और समद्विबाहु त्रिभुज है, क्या हम इसका जो क्षेत्रफल है एक बटा दो जो इसका एरिया होगा, क्या हम लिख सकते हैं ऐसा, एक बटा दो गुणे आधार गुणे ऋषिलंब, यानी कि ए गुणे ए, ऐसा कर सकते हैं। एरिया को हम जानते हैं, अभी बताया गया है चौंसठ है भाई, तो चौंसठ करके एक बटा दो और ए स्क्वायर लिख सकते हैं क्या, ऐसा कर सकते हैं। अब दो से ऐसे करके मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ अट्ठाईस बराबर ए स्क्वायर हो जाएगा, ऐसा कर सकते हैं। अब ऐसा करने से पहले थोड़ा सा इस बात को समझिएगा, जस्ट अभी हम लोग देखे हैं कि कर्ण का स्क्वायर बराबर क्या होगा भाई, कर्ण का स्क्वायर बराबर तो लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, यानी A square plus A square, ऐसा होगा। हम ऐसा कह सकते हैं ना कि कर्ण का ए, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ऐसा हम कह सकते हैं। कर्ण का स्क्वायर हमें ज्ञात करना है, तो कर्ण का स्क्वायर हम जब निकालेंगे तो ऐसा कह सकते हैं ए का स्क्वायर की जगह पे हम एक सौ अट्ठाईस रख दें और यहाँ भी एक सौ अट्ठाईस रख दें, अब जब दोनों को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, दो सौ छप्पन हो जाएगा। अब कर्ण बराबर, तो कर्ण का स्क्वायर बराबर है, तो हम कर्ण बराबर क्या लिखेंगे भाई, केवल देखिए एकदम बच्चों की तरह हम समझाने का प्रयास कर रहे हैं, आशा करते हैं कि इस बात को आप समझ भी रहे होंगे। दो सौ छप्पन को रूट में हम डालेंगे और दो सौ छप्पन किसका होता है, शायद सोलह का होता है, तो सोलह का स्क्वायर हम लोग दो सौ छप्पन कर सकते हैं, तो सोलह गुणे सोलह यानी कि दो, सोलह हमारा क्या हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा। बस इसी बात को पूछ रहा है और इसका हम जवाब दे सकते हैं। देखिए वैसे तो हम सोचे थे इसमें कि आयत का भी क्षेत्रफल, आयत का बेसिक वगैरह बता दें, लेकिन हम इससे संतुष्ट नहीं हैं। अभी बहुत सारे प्रश्न त्रिभुज में कुछ टॉप लेवल के बन सकते हैं, इसलिए हम चाहते हैं कि इस त्रिभुज के क्षेत्रफल का सेकेंड पार्ट यानी कि इसी त्रिभुज से रिलेटेड ही पहला हमारा कॉन्सेप्ट वाला हो गया, दूसरा क्वेश्चन का, और क्वेश्चन वाला जो दूसरा यानी नेक्स्ट वीडियो आएगा वह त्रिभुज से ही रिलेटेड आएगा। हम पूरा प्रयास करेंगे कि उसमें मैक्सिमम क्वेश्चन सोल्व कराएं जो कि थोड़ा सा टॉप लेवल के हो सकें। हालांकि इसमें सिर्फ नॉर्मल लेवल के क्वेश्चन को सोल्व कराने का प्रयास किए हैं और उसी वीडियो के लास्ट में हम यह भी बताने का प्रयास करेंगे कि आयत क्या होता है और आयत का परिमाप क्या होता है, आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, आयत कैसे बनता है, सब कुछ आयत के विषय में उसी वीडियो के लास्ट में बताएंगे और उसका क्वेश्चन उसी वीडियो में देखेंगे। आशा करते हैं कि जो भी कुछ इस वीडियो के माध्यम से बताया गया है आपको समझ में आया होगा। यदि ऐसा है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिए। आज के लिए हम लोग इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।